Hello everyone, this is me Kapil Sikka. स्वागत है आपका studyiq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे चकमा और हजोंग रिफ्यूजीज की। काफी लंबे समय पहले भारत आए थे, 1960 में लगभग ये बांग्लादेश से या तब के ईस्ट पाकिस्तान से भारत आए थे, माइग्रेट हुए थे और उनको उस समय पे रिलोकेट कराया गया था Arunachal Pradesh में। तब से ही एक क्राइसिस उनमें और लोकल अरुणाचल्स में चलती आ रही है। इनफैक्ट अभी हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल ने वहाँ पे एक सेंसस कराया, जिसके चलते एक क्राइसिस फिर से बढ़ गई। अब क्राइसिस में चकमा और हजोंग लोगों का ये कहना है कि हमारी यहाँ पे रेशियल प्रोफाइलिंग की जा रही है। हमें लगभग छः दशकों से हम भारत में इस पूरे छः या सिक्सटी ईयर्स का जो हमारा स्पैन रहा है, अब तक हम ऑलमोस्ट इंडियन सिटीजन बन चुके हैं। हमें भी एट पार ट्रीट किया जाना चाहिए इंडियन सिटीजन्स द्वारा। अगर आप यहाँ पे हमारी रेशियल प्रोफाइलिंग कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं हमारा आर्टिकल 14 जो है डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं। तो जानेंगे इस वीडियो में कि माइग्रेंट कम्युनिटी किस तरह से अरुणाचल पहुंची, क्यों ये उस समय भारत में आई, कैसे ये सेटल की गई और कैसे अब इनके रिलोकेशन की बात चल रही है। आपको क्या करना है, आपको मुझे फॉलो करना है टेलीग्राम पे या फिर आप मुझे ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। देखिए, बात है नॉर्थ ईस्ट की। नॉर्थ ईस्ट के बारे में हम जानते हैं, नॉर्थ ईस्ट में हमेशा से एक इशू रहा है सन ऑफ सॉइल थ्योरी का। वहाँ पे मल्टीपल ग्रुप्स हैं, मल्टीपल ट्राइब्स हैं और हर ट्राइब एक दूसरे के ऊपर अपने आप को स्टैब्लिश करना चाहता है। इसी को लेकर नॉर्थ ईस्ट के लिए कहा जाता है कि नॉर्थ ईस्ट की जो हिस्ट्री है वो काफ़ी पैरानॉइड रही है। वहाँ की जो इंडिजिनस रिसोर्स लोग हैं, जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है, वो लैंड रिसोर्स और जॉब्स को लेके काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील रही है। इनफैक्ट आपने देखा होगा कि ब्रिटिशर्स ने भी नॉर्थ ईस्ट में नॉन नॉर्थ ईस्टर्न्स के आवाजाही पर रोक लगाई थी, जिसके चलते आज भी भारत सरकार इनर लाइन परमिट इशू करती है। वहाँ पे जो नॉन लोकल्स का थ्रेट है उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा आपने इंसर्जेंसी देखी होगी। इनफैक्ट चाहे वो नागा और मणिपुर का क्लैश हो या फिर अरुणाचल के नॉर्दर्न एरिया का क्लैश हो, ग्रेटर नागालिम की डिमांड हो, मीजो क्राइसिस हो, तो हर तरह से नॉर्थ ईस्ट कहीं, कहीं ना कहीं किसी वल्नरेबल सिचुएशन में रहा है। अब इस कंफ्लिक्ट के चलते नॉन ट्राइबल्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं। इनफैक्ट बहुत ज़्यादा अटैक्स आप देखेंगे नॉन ट्राइबल्स पे होता रहा है। अगर आप मेघालय की बात करें, शिलोंग में काफ़ी बिहार से जो या फिर बंगाली कम्युनिटीज जो वहाँ पे रहती हैं उन पर आए दिन अटैक्स होते रहते हैं। असम में बंगालीज पे अटैक्स होते रहते हैं, बिहारी वर्कर्स पे अटैक्स होते रहते हैं। और अब ये जो अटैक है ये पहुँच गए हैं चकमा और हजोंग लोगों पर। अब यहाँ पे चकमा और हजोंग लोग जो हैं वो थोड़े से इनसिक्योर फील कर रहे हैं, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट ने एक स्पेशल सेंसस जो है दिसंबर 2021 में कंडक्ट किया था। सबसे पहले जानेंगे चकमा और हजोंग ये लोग कहाँ से आए थे और एग्जैक्टली किस रिलीजन को फॉलो करते हैं। देखिए, मिजोरम और त्रिपुरा की अगर हम बात करें तो वहाँ पे एक साइजेबल पॉपुलेशन आज आपको मिलेगी बुद्धिस्ट Chakmas की और हिंदू हजोंग की। हिंदू हजोंग और बुद्धिस्ट चकमा आप देखेंगे कई हद तक आपको गारो हिल्स जो कि वेस्टर्न मेघालय है वहाँ पे आपको इनका स्टैब्लिशमेंट दिखेगा। साथ ही साथ उस समय जब ये माइग्रेट करके भारत में आए थे तो काफ़ी लंबे समय तक ये लुहाई लुसाई हिल्स पे रहते थे और वहाँ से इनको ट्रांसफ़र कराया गया था, वहाँ से इनको रिहेबिलिटेट किया गया था तब के अरुणाचल प्रदेश में। तब वो नेफा था, बाद में वो अरुणाचल प्रदेश बना और जैसे अरुणाचल प्रदेश बना तो वहाँ की एक अपनी कंपोजिट कल्चर और हेरिटेज बनने लगा। जैसे वहाँ पे अपना कंपोजिट और कल्चरल हेरिटेज आने लगा, जो अरुणाचली लोग थे वो इन लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं करने लगे। उनको ये लगा कि ये जो फॉरनर्स हैं या फिर ये जो माइग्रेंट्स हैं ये हमारी लैंड पे आके कब्जा कर रहे हैं, हमें इन्हें यहाँ से हटाना है। अगर हम इनकी हिस्ट्री की बात करें तो चितकोंग हिल ट्रैक्ट से ये लोग आए थे माइग्रेट होके भारत में। अब उस समय कप्ताई डैम बन रहा था कर्नाफुली रिवर में, जिसकी वजह से इनका डिस्प्लेसमेंट हुआ, इनको असाइलम लेना पड़ा भारत में। 64 से 69 तक इनको बसाया गया आपके अरुणाचल प्रदेश में। आज भी एक कंसिडरेबल पॉपुलेशन जो है वो चांगलैंग डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश की इस एरिया में रहती है। तो यहाँ पे अब आप देखेंगे कि इनके रहने से कहीं ना कहीं देखो लोकल रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हैं, लोकल स्कीम्स का बेनिफिट ले रहे हैं, कहीं ना कहीं ये ये जॉब्स को सर्च कर रहे हैं या फिर जो वहाँ के लोकल ट्राइब्स हैं उनके लिए जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसे ईट अप कर रहे हैं। तो इसके चलते जो सन ऑफ सॉइल थ्योरी यही कहती है कि जो लोकल ग्रुप्स हैं वो इन लोगों को डिसलाइक करते हैं, उनके लिए ये एक थ्रेट बन चुके हैं। अब यहाँ पे छब्बीस नवंबर 2021 को क्या होता है, एक लेटर इशू किया जाता है जिसमें इनके लिए एक स्पेशल सेंसस किया गया। अब स्पेशल सेंसस में ये देखा गया कि कितनी पॉपुलेशन यहाँ पे अवेलेबल है, किस तरह से इस पॉपुलेशन को रिलोकेट करना। अरुणाचल प्रदेश काफ़ी लंबे समय से कह रही है, होम मिनिस्ट्री से कह रही है, आसपास की स्टेट से कह रही है कि जो हमारे यहाँ पे चकमा और हजोंग रिफ्यूजीज की जो पॉपुलेशन है उन्हें आप डिस्ट्रीब्यूट कर लो, उन्हें आप अपने स्टेट्स में रीसेटल कर लो। आप भी जानते हैं कोई भी स्टेट इसको अग्री नहीं करेगा, चाहे वो नेबरिंग नागालैंड हो, चाहे वो नेबरिंग असम हो, चाहे वो मेघालय हो, मिजोरम हो, कोई ऐसा स्टेट नहीं है जो अब इस बात को मानेगा कि आप अपनी पॉपुलेशन हमारे यहाँ पे भेज दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत में जो पॉपुलेशन है और जो वर्सेस रिसोर्सेज हैं उसमें एक आपको जो मिसमैच है वो दिखेगा ही दिखेगा। तो पॉपुलेशन हमेशा ज़्यादा रहेगी, रिसोर्सेज कम रहेंगे, तो कोई स्टेट ये रिस्क नहीं लेगा कि वो बाहर से और माइग्रेंट्स अपने स्टेट में लेके आए। इनफैक्ट चकमा ऑर्गेनाइजेशंस का तो ये कहना है, ये जो सेंसस है एक रेशियल प्रोफाइलिंग है, हम लोगों को डिस्क्रिमिनेट करने करने जाने की प्रोफाइलिंग है, जो कि अगेंस्ट आर्टिकल 14 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, साथ ही साथ आर्टिकल 1 जो है international convention on elimination of racial discrimination जिसे भारत ने रेटिफाई किया है, ये उसके भी अगेंस्ट है। यानी भारत सरकार ऐसा कोई भी सेंसस नहीं कर सकती जो इन लोगों को रेशियली अलग करे, डिफ्रेंशिएट करे। भारत सरकार अब इनको वहां से नहीं हटा सकती, ऐसा इनका कहना है। इनफैक्ट इस इसी प्रोटेस्ट के चलते सेंसस प्लान जो है वो ड्रॉप कर दिया गया था और फाइनली अब क्या हुआ, यही कहा जा रहा है कि इनको अरुणाचल प्रदेश अपने यहाँ पे ही सेटल कराया। अरुणाचल प्रदेश को बोला गया है कि आप रिसोर्सेज को यूज़ कीजिए, इनको जॉब्स दीजिए, इनको आप लोग बेनिफिट दीजिए। इनफैक्ट अगर आप सुप्रीम कोर्ट की बात देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट भी कई बार कह चुका है, चाहे वो 1996 की सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट हो, 2015 की सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट हो, तो दोनों केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि इनको सिटीजनशिप दी जाए, इनको लोकल बेनिफिट्स दिए जाए, राइट्स दिए जाएँ, जिससे कि ये लोग वहाँ पे रह सकें। जबकि जो अरुणाचल की गवर्नमेंट है वो यह कह रही है कि हमें इन्हें रिहेबिलिटेट करना है अलग अदर स्टेट्स में। अदर स्टेट्स में देखिए बहुत आसान नहीं है। इनफैक्ट यूनियन मिनिस्टर ऑफ लॉ ने भी यही कहा था, जस्टिस ने यही कहा था कि हम इनको बहुत जल्द रिहेबिलिटेट करेंगे। लेकिन बात यह आ जाती है कि अगर ये अरुणाचल से हटाए जाते हैं तो कहाँ रिहेबिलिटेशन इनका होगा? क्या ऐसा कोई नॉर्थ ईस्ट में स्टेट है जो इन्हें एक्सेप्ट करेगा? इनफैक्ट अगर आप बात करेंगे all Arunachal Pradesh students union की, वो तो ये कहते हैं कि सेंटर ने इन्हें बसाने से पहले हमसे पूछा ही नहीं था और हम पे एक तरह से बर्डन डाल दिया। देखिए कहीं ना कहीं उस समय का टाइम ऐसा था, अगर हम सेवेंटीज़ की बात करें तो ऑलरेडी क्राइसिस जो ईस्ट पाकिस्तान से हो रही थी, बहुत सारे लोग उस समय भाग भाग के ईस्ट पाकिस्तान से भारत में आ रहे थे। भारत सरकार के लिए एक डबल वैमी बन रही थी, एक तरफ तो माइग्रेंट पॉपुलेशन को मैनेज करना और दूसरी तरफ रोग ईस्ट पाकिस्तान को मैनेज करना। तो इन दोनों के चलते भारत सरकार ने उस समय इतना ध्यान नहीं दिया और इन लोगों को रीलोकेट जहां जिसको जैसे जगह मिली करा दी। इन पर लेकिन ये जो कम्युनिटीज़ है ना, ये हमेशा से एक एक प्रोटेस्ट करती आई हैं कि हम हमेशा से विक्टिम रहे हैं हेट क्राइम के, पुलिस एट्रोसिटीज़ के, और हमें राइट्स जो हैं गवर्नमेंट स्कीम्स के वो नहीं मिलते। यानी ये हमेशा से कहते हैं कि आज हमें सिक्स डिकेड्स हो गई हैं भारत में रहते हुए, हम भारत में काम कर रहे हैं, वहाँ की जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, हम वहाँ के लिए एक एक, एक न्यू इनन्यूमरेबल लेबर फोर्स बन चुके हैं, लेकिन फिर भी भारत सरकार या फिर जो आसपास के लोग हैं वो हमें इस बात का बेनिफिट नहीं देते, वो इन, हमारे इन कामों को एक्नॉलेज नहीं करते। लोकल पुलिस भी हमें हमेशा थ्रेटन करती रहती है, हमें हमेशा हम पे हेट क्राइम जो है होता रहता है। इनफैक्ट कई बार कंप्लेंट जो है एनएचआरसी को डाली गई, कई बार ह्यूमन राइट कंप्लेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंची और फाइनली 1996 में सुप्रीम कोर्ट ने अरुणाचल गवर्नमेंट को ये कहा या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को ये कहा कि आप इन लोगों को इवैक्ट वहाँ से नहीं हटाएंगे, एक्सपेल नहीं करेंगे, इविक्ट नहीं करेंगे। सो अल्टीमेटली कोर्ट ने कहा कि इन लोगों को वहीं रखिए, इन्हें सिटीजनशिप दीजिए, इन्हें इनको लोकल जो आइडेंटिटीज़ हैं वो इशू करके दीजिए, जो भी आप आपकी सिटीजनशिप की आइडेंटिटीज़ हैं उनको इशू करके दीजिए। 96 की ये जजमेंट काफ़ी लंबे समय पेंडिंग रही। 2015 में फिर से कोर्ट ने कहा कि 96 वाले ऑर्डर को हमारे इंप्लीमेंट कीजिए। 2015 में भी अरुणाचल में इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्राइसिस हो गई थी। जो लोकल अरुणाचलीज थे उन्होंने इस बात का प्रोटेस्ट भी किया कि अगर चकमा और Hajongs को हम यहाँ पे सिटीजनशिप दे देंगे, हम उनको यहाँ पे लोकल बेनिफिट्स दे देंगे, राइट्स दे देंगे, तो फिर वो लैंड परचेस करने लगेंगे। तो कोर्ट ने कहा कि ठीक है, आप लैंड मत परचेस करिए, लेकिन आप बाकी तो गवर्नमेंट स्कीम्स के बेनिफिट देने दीजिए इन लोगों को। सो अल्टीमेटली यही है कि Arunachal Pradesh ये चाह रहा है कि जो हमारा बर्डन है वो बाकी स्टेट्स शेयर कर ले, लेकिन बाकी स्टेट्स आप भी पता है कि कोई इसको अब शेयर नहीं करेगा क्योंकि ऑलरेडी छः डिकेड से ये लोग वहाँ पे रह रहे हैं। अब छः डिकेड्स का एक पूरा का पूरा उनका वहाँ लिविंग हो गया है, अब उनकी वहाँ पे नई जनरेशन बॉर्न हो गई है, थर्ड जनरेशन में वो लोग पहुँच चुके हैं। तो ऐसे में शायद ही कोई ऐसा स्टेट होगा जो इन्हें अडॉप्ट करेगा या फिर इनको अब आने देगा। इनफैक्ट जो छः डिकेड्स हैं उसमें एक रिहेबिलिटेशन प्लान लाया गया था। इनफैक्ट जब छः डिकेड्स पहले इनको वहाँ स्टैब्लिश किया गया, जब वहाँ पे इनको रिहेबिलिटेट किया था, <clears throat> तो वहाँ पे Arunachal Pradesh में इनके लिए एक रिहेबिलिटेशन प्लान लाया गया, लैंड इनके लिए अलॉट की गई और फाइनेंशियल एड जो है वो सरकार ने समय समय पे दी। जैसे कि गवर्नमेंट ने एक फिक्स फाइनेंशियल एड कर दी थी कि आपकी फैमिली के साइज के ऊपर आपको मंथली इतना पैसा मिलता रहेगा। अब जब लोकल ट्राइब्स है वो ये कहते हैं कि नहीं, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। अब ये जब आए थे तो ये 2011 की सेंसस के हिसाब से सैंतालीस हज़ार थे, आज ये पैंसठ हज़ार हैं, तो इनकी पॉपुलेशन जो है वो बढ़ती जा रही है। जबकि जो चकमा डेवलपमेंट फाउंडेशन के लोगों का कहना है, जो चकमा रिफ्यूजीज़ हैं उनका ये कहना है कि हम इनफैक्ट हमारी जो लगभग सिक्सटी सिक्सटी थाउजेंड की जो पॉपुलेशन है, मतलब सिक्सटी फाइव थाउजेंड की जो पॉपुलेशन, उसमें से साठ हज़ार लोग तो भारत में ही नाइनटीन एटी सेवन के सिटीजनशिप एक्ट के अमेंडमेंट के चलते पैदा हुए हैं। तो मतलब उनको वो तो वैसे भी अब इंडियन हो गए हैं क्योंकि उनको इंडिया में ही वो लोग बर्थ उनकी हुई, और जो उस समय माइग्रेट करके आए तो वो मैक्सिमम लोग अब डाई डाउन डाई हो चुके हैं। तो फिर अब जो नई जनरेशन है वो भारत में ही पैदा हुई है, तो उसको भारत के एज अ सिटीजन सारे राइट्स मिलने चाहिए। तो इसी को लेके कई बार क्राइसिस भी हुई है। इनफैक्ट जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था 2019 का, वो चकमा हजोंग पे इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा था। इसको लेके इनफैक्ट ये लोगों का यही कहना था कि हम लोगों पे इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, आप हम पे भी इम्प्लीमेंट करो जिससे हमें भी सिटीजनशिप के बेनिफिट्स मिले। आपको याद होगा 2019 का जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था वो नॉन मुस्लिम्स, जो भी नॉन मुस्लिम्स थे आसपास के तीन स्टेट्स, तीन कंट्रीज पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से जो आ रहे थे, उनको एक सिटीजनशिप का राइट यहाँ पे सिटीजनशिप बाय नेचुरलाइजेशन का राइट उनको दे रहा था। तो इसमें चकमा हजोंग का यही कहना था कि हमें भी इसमें बेनिफिट मिलना चाहिए। इनफैक्ट 90% जो माइग्रेंट्स आज की जो पॉपुलेशन है वहाँ की चकमा हजोंग की, उसमें पचानवे परसेंट लोग यहीं पैदा हुए हैं, और क्योंकि वो यहीं पैदा हुए हैं तो फिर उनको वो सारे बेनिफिट्स मिलने चाहिए। देखिए अब फाइनली क्या है कि ये पूरा का पूरा एक पॉलिटिकल डेडलॉक बन चुका है, ये एक इलेक्शन का इशू बन चुका है। जब भी इलेक्शंस होते हैं ये मैटर फिर से उठता है। इलेक्शंस क्या जब आने वाले होते हैं तो जो भी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट होती है वो अपने वहाँ के लोकल अरुणाचलीज को यही प्रॉमिस करती है कि हम इन लोगों को यहाँ से एविक्ट कर देंगे, और अल्टीमेटली इस पॉलिटिकल गेम में ये पूरी की पूरी जो <clears throat> दोनों कम्युनिटीज़ हैं ये फंसी हुई हैं। और बहुत जल्द या फिर सुप्रीम कोर्ट बार बार कह रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट से बार बार कहा जा रहा है कि आप इस प्रॉब्लम का रेजोल्यूशन निकालिए। तो देखिए कि ये ट्राइपार्टाइट रेजोल्यूशन इसका बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और कम्युनिटीज़ मिलकर इस बात को डिसाइड करें कि किस तरह से इनको रिहेबिलिटेट करना है, क्या क्या बेनिफिट्स देने हैं, अगर इन लोगों को सिटीजनशिप्स देनी है तो कैसे देनी है, क्या राइट्स होने चाहिए, क्या राइट्स नहीं होने चाहिए, इसको लेके हमेशा टसल बना रहेगा। और रही बात इनको अरुणाचल से कहीं और रिहेबिलिटेट करने की, तो वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि जिस भी स्टेट में इन्हें भेजा जाएगा वो स्टेट अब इन्हें एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो आशा करते हैं इस प्रॉब्लम का रेजोल्यूशन जल्दी आए और जिससे जो इनके अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन है वो जल्दी खत्म हो। आपको क्या करना है, आपको टारगेट Prelims 2022 का या हमारे फाउंडेशन कोर्स को ज्वाइन करना है। मिलते हैं अगले ऐसे सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.